Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Actually आजकल ना बहुत एक सीबीएसई का सर्कुलर बहुत ट्रेंड कर रहा है कि Art Integrated Learning projects और एक्टिविटीज़ हमें करानी है, और बहुत सारे टीचर्स इस बात को लेकर परेशान हैं कि टाइम बहुत कम है और सीबीएसई ने कंडीशन लगा दी है specially for tenth and twelfth कि अगर वो ये Art Integrated एक्टिविटी सबमिट नहीं करते हैं तो उनके रोल नंबर डाउनलोड नहीं होंगे और जो स्टूडेंट्स हैं वो एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। तो आज मैं थोड़ी सी इसी विषय के ऊपर आप लोगों से चर्चा करना चाहूँगी। Art Integrated जो लर्निंग है वो बेसिकली स्टूडेंट्स के अंदर एक ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की जो स्किल्स हैं वो डेवलप करने का एक तरीका है, एक मेथड आप कह सकते हो, जिसमें स्टडीज़ को इंटरेक्टिव, इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश की गई है थ्रू द आर्ट। यानी कि हमें अपने सब्जेक्ट में, जो भी हमारे स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स हैं उनके अंदर हम आर्ट को कंबाइन करके कैसे एक बच्चे को क्रिएटिव इन्वायरमेंट देते हुए उसकी जो लर्निंग है, जो लर्निंग आउटकम है किसी भी चैप्टर के, किसी भी सब्जेक्ट के, वो हम कैसे उस बच्चे के अंदर डाल सकते हैं। और इसमें रिफ्लेक्शन, उसकी क्रिटिकल थिंकिंग, उसकी क्रिएटिविटी, इनिशिएशन, जो सेल्फ डायरेक्शन है, इन सब स्किल्स को डेवलप करने की बात की गई है। और सबसे पहले हमें कोई भी टॉपिक चूज़ करना है, आइडिया कर, अ, उठाना है और ये बच्चों को कोशिश करनी है कि हम ये क्यों पढ़ रहे हैं। फिर उसको कोलैबोरेट करना है आर्ट एजुकेटर्स के साथ, उस लेसन को पढ़ना है और पढ़ते हुए हमें आर्ट प्लस अपने सब्जेक्ट्स दोनों को कोलैबोरेट करके, दोनों को कंबाइंड करके बच्चे को वो कंटेंट बच्चे तक पहुंचाना है। That is the main, you can say the aim of this art education. इसके साथ साथ ये क्रिटिकल थिंकिंग है, स्किल्स इक्विटी है, कनेक्टिव लर्निंग है, एम्पावरमेंट है। ये सब स्किल्स को यूज़ करते हुए हमें बच्चे की लर्निंग को इंटरेस्टिंग और, अ, इंटरेक्टिव बनाना है। बेसिकली आप कह सकते हो कि एक तरह से हमें बच्चों को चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन देनी है जिसमें बच्चा सेल्फ मोटिवेटेड हो, अपने आप ही वो कैसे क्रिएटिव में वे में उस कंटेंट को समझ पाता है, ये हमें बच्चे के अंदर इतनी एबिलिटी डेवलप करनी है।
अब बिग जो कंफ्यूजन है वो ये है कि बहुत सारे जो ट्वेल्थ के टीचर्स हैं वो समझते हैं कि हम क्या हमें भी ये इम्प्लीमेंट हम पर भी होगा, क्या हमें भी बच्चों को कोई असाइनमेंट्स या कोई प्रोजेक्ट्स कराने हैं। तो Art Integrated Project ये क्लास वन टू टेन है और Art Integrated Learning जो है वो क्लास वन टू ट्वेल्व है। तो अब आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि जो पीजीटीज़ हैं वो भी अछूते नहीं हैं, उन्हें भी इस टॉपिक पे काम करना है, अपने बच्चों से काम करवाना है। अब अकॉर्डिंग टू द सर्कुलर हमें क्या-क्या डाटा प्रोवाइड कराना है, तो इम्प्लीमेंटेशन ऑफ आर्ट एजुकेशन ये अप टू क्लास टेंथ है। Implementation of art education project specially for class tenth है and implementation of art education learning ये अप टू क्लास ट्वेल्थ है। तो हमें ये डाटा प्रोवाइड कराना है। एंड वन मोर थिंग, मैं स्पेशली बात कर रही हूँ क्लास टेंथ के लिए because I am a T G T, तो मैं अपने टी जी टीज़ के जो साथी हैं उनकी प्रॉब्लम्स को समझती हूँ। आ, इसके एक्चुअली जो आर्ट होती है वो दो तरीके की होती है, विजुअल आर्ट और परफॉर्मिंग आर्ट। ये आप दीक्षा पोर्टल के अंदर जो Art Integrated एजुकेशन या लर्निंग का जो हमने ट्रेनिंग की थी उसमें भी हमें काफ़ी अच्छे से समझाया गया था कि Art Integrated एजुकेशन है क्या और उसके अंदर हम बच्चे में कंटेंट को कैसे उस तक पहुंचा सकते हैं in a very effective manner. तो विजुअल आर्ट में स्कल्पचर हो गया, painting, pottery making, performing arts के अंदर dance, theatre, role play. Visual art मतलब दृश्य कला, यानी जिसको आप देख करके समझ रहे हो, और परफॉर्मिंग आर्ट में होता है कि जिसको आप परफॉर्म कर रहे हो अपने हाव भाव के साथ, अपने जेस्चर्स के साथ, अपने एक्सप्रेशंस के साथ, तो that is called the performing art, जिसके अंदर music, dance, theatre, visual art, ये सब आर्ट्स हैं। और इसमें आपको कौन सा वे यूज़ करना है वो आप डिसाइड करेंगे। और इसके अंदर जो आ, कुछ एक्टिविटीज़ जो आप करा सकते हो, दृश्य कला के अंदर जो फोटोग्राफी होती है वो भी आती है, प्रिंट मेकिंग आती है, स्टेज आर्ट आता है, क्ले मॉडलिंग हो गई, मूर्ति कला यानी स्कल्पचर जिसकी हमने बात की थी, आर्ट और क्राफ्ट हो गया, पेंटिंग हो गई, प्रदर्शन कला के अंदर नृत्य हो गया, संगीत हो गया, मूक अभिनय यानी आप चुप रहते हुए अपने एक्सप्रेशन से अपनी बात कैसे पहुंचाते हैं, कहानी वाचन हो गई, कहानी सुनाना, सिनेमा, रंगमंच, कठपुतली, ये सब प्रदर्शन कला के अंदर आता है।
अब class eighth first to eight यानी एट्थ क्लास तक किसी भी एक सब्जेक्ट पे project बनाना है तो इसका बेस्ट वे तो यही हो सकता है कि जो क्लास टीचर हैं वो अपने सब्जेक्ट का एक project six specially one to eight बनवा लें। जो जिस सब्जेक्ट का क्लास टीचर है वो अपने सब्जेक्ट का project एक एक वहाँ पर बना ले, तो सबको उसमें परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। अब आते हैं हम नाइन्थ और टेंथ पर। यहाँ एक कंपल्शन है हमारे ऊपर कि पांच सब्जेक्ट हैं तो पांचों सब्जेक्ट्स का एक project वहाँ पर होगा, एक एक project हर सब्जेक्ट से, हिंदी का अलग, इंग्लिश का अलग, एसएसटी का अलग। और ये जो project है ये आप सब्जेक्ट इनरिचमेंट के अंदर काउंट करेंगे और ये काम है चार से पाँच बच्चों के समूह में होगा, यानी कि ग्रुप वर्क है। इसमें मैंने, जैसे मैं एक social science की टीचर हूँ तो मैंने अपने टीचर्स के लिए सजेस्टेड एक्टिविटीज़ फाइंड आउट की हैं और मेरी जो फैकल्टी है जहाँ पर मैं काम करती हूँ उन्होंने मुझे हेल्प की, हमने डिस्कस किया। तो जैसे सिक्किम की जलवायु के ऊपर हो गया project, सिक्किम की वनस्पति, जीव जंतु, सिक्किम की ऐतिहासिक स्थिति, सिक्किम की भौगोलिक स्थिति, सिक्किम के राजनीतिक दल, सिक्किम की सांस्कृतिक विरासत, सिक्किम के प्रमुख त्यौहार, सिक्किम की कला, सिक्किम का विकास, आर्थिक परिदृश्य यानी कि जिसके अंदर हम birth rate, development, death rate, इन सब के ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो that is called the economics overview. इसके साथ साथ आप यदि कोई बच्चा स्केचिंग बहुत अच्छा करता है तो आप उससे स्केच बनवा सकते हो। स्क्रैप बुक का आइडिया भी आप वहाँ से ले सकते हो, आप स्क्रैप बुक बनवा सकते हो। जैसे फ़ोटोज़ गैलरी के अंदर हमारे कैमरे में स्लाइड शो होता है, वैसे आप slide show different different topics के ऊपर स्लाइड्स बनवा के एक स्लाइड शो बना सक बनवा सकते हो बच्चे से। या फिर बच्चा जो है अगर ज़्यादा ही इंटरनेट का यूज़ करता है और क्रिएटिव है, कंप्यूटर की उसको थोड़ा बहुत नॉलेज है, तो आप पीपीटी बनवा सकते हो, उसका पीडीएफ आप मंगवा सकते हो, पीडीएफ से भी काम चल जाएगा। ये जैसे डिफरेंट डिफरेंट फेस्टिवल्स हैं, आप उनकी फ़ोटो लगा करके आप एक इस तरह से फ़ोटोग्राफी का भी यूज़ कर सकते हो, या फिर इनको ही डिफरेंट डिफरेंट स्लाइड पे पेस्ट करके उसका स्लाइड शो भी बन सकता है और स्क्रैप बुक भी I don't think कुछ इससे अलग होती है। तो ये कुछ सिमिलर सिमिलर से टॉपिक हैं जिनको बच्चा नेट से सर्च करेगा और पेस्ट कर देगा और आपको सेंड कर देगा। यानी हमें कोशिश करनी है कि बच्चे को ऐसा काम दें कि उसकी पढ़ाई पे भी ज़्यादा नुकसान ना हो, बच्चा इजीली उसको कर ले और हमारा भी काम आसान हो जाए।
जैसे ये डिफरेंट डांस फॉर्म्स हैं वहाँ की, और ये डिफरेंट वेशभूषा हो गई, उसी तरह से वनस्पति हो गई, और एक सर्कुलर के अंदर भी कुछ एक्टिविटीज़ सजेस्ट की गई हैं। अगर आप वहाँ से भी आइडिया लेना चाहते हो तो ले सकते हो। जैसे क्लास वन के लिए जो डांस परफॉर्मेंस दी है एक्टिविटी ईवीएस की सब्जेक्ट के अंतर्गत, जिसमें Sikkim dance form such as Maruni, यानी कि वहाँ का जो डांस फॉर्म है मरूनी, उसके ऊपर बच्चों को एक डांस परफॉर्मेंस देनी है। तो ये जो डांस परफॉर्मेंस है ये क्लास वन टू थर्ड के लिए है। फोर्थ के लिए डांस परफॉर्मेंस है और फिफ्थ के लिए भी, लेकिन यहाँ पर जो डांस फॉर्म है वो तासी शब्दों है। तो दो एक same activity class four to fifth है। सिक्स्थ के लिए और सिक्स टू एट उन्होंने ब्राउचर, फ्लायर या फिर डॉक्यूमेंट मेकिंग बनाने के लिए दिया है हिस्ट्री के टॉपिक के अंतर्गत, जहाँ पर सिक्किम की कल्चर के बारे में स्टूडेंट्स फाइंड आउट करेंगे। क्लास क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए उन्होंने स्लाइड शो या फिर पीपीटी बनाई है social science के लिए, जहाँ से जहाँ पर हम सिक्किम के वेदर के ऊपर चर्चा करेंगे, सिक्किम की तापमान या वहाँ के वाता वहाँ के तापमान के ऊपर हमें एक स्लाइड शो या पीपीटीज़ बनवानी है। और क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए भी स्लाइड शो और पीपीटीज़ ही हैं, ये हिस्ट्री के टॉपिक के अंतर्गत आएगा, जिसमें सिक्किम की बायोडाइवर्सिटी के बारे में चर्चा की जाएगी। तो ये कुछ एक्टिविटीज़ हैं जो उन्होंने अपने एनेक्चर्स के साथ जोड़ी हैं। अगर आप यहाँ से भी कुछ आइडिया लेना चाहते हैं तो आप यहाँ से भी आइडिया ले सकते हैं। आई होप मेरा जो एफ़र्ट है वो, या मेरी फैकल्टी का जो एफ़र्ट है वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपके लिए ये रियली में हेल्पफुल है तो एक थम्स अप दे दीजिएगा और मेरे चैनल को like and like share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.